नाज़रीन आदाब, मैं हूँ युसरा और आप देख रहे हैं MMC news India. नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अच्छी और सच्ची खबरें आपको सबसे पहले मिल सकें। नाज़रीन, आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर मुमताज़ आलम रिजवी साहब। नाज़रीन, आज हम उनसे बात करेंगे। राहुल गांधी ने अपने तर्जुमान पर पाबंदी आयद कर दी है, उस पर कुछ ख़ास बातचीत करेंगे। मुमताज़ साहब, माइनॉरिटी मीडिया सेंटर में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है।
शुक्रिया।
मुमताज़ साहब, राहुल गांधी ने अपने तर्जुमान पर पाबंदी आयद कर दी है, इसका क्या सबब हो सकता है? उन्होंने ये पाबंदी क्यों आयद की है?
देखिए, राहुल गांधी ने एक महीने के लिए पाबंदी आयद की है और ये कहा है कि आप किसी भी डिबेट में नहीं जाएंगे। और ज़ाहिर सी बात है कि शिकस्त के बाद जिस किस्म की चीज़ें सामने आ रही हैं और राहुल गांधी का, जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि उनके तेवर जो हैं वो काफ़ी सख्त होंगे, पहले के मुकाबले वो कड़े कदम उठाएंगे और मैं समझता हूं कि उनमें से ये एक है। आप सोच रहे होंगे या लोग सोच रहे होंगे कि आखिर इसका क्या सबब है। इसका सबब सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि जिस तरीके से मीडिया का रोल रहा, आपको याद होगा कि गुज़िश्ता दिनों अखिलेश यादव ने भी मीडिया को बहुत खरी खोटी सुनाई थी। पूरे इलेक्शन में जो रोल रहा और जिस तरीके की वहाँ एंकरिंग की गई और एक ख़ास पार्टी को, एक ख़ास नज़रिए को टारगेट किया गया, मैं समझता हूँ कि इसीलिए ये कहा गया होगा कि टीवी चैनलों को फ़िलहाल बाइकाट किया जाए। मैं समझता हूँ ये तर्जुमान पर पाबंदी नहीं बल्कि एक तरीके से मीडिया का बाइकाट है कि मीडिया जो एक तरफा कार्रवाई कर रहा है, जो जानिबदार हो गया है, जो एक ख़ास पार्टी को, एक ख़ास जहन को, एक ख़ास नज़रिए को फ़रोग़ दे रहा है। तो इसीलिए शायद राहुल गांधी ने ये कदम उठाया है कि किसी को फ़िलहाल डिबेट में जाना नहीं है। और आपको मालूम होगा कि राहुल गांधी जो अब एक्शन में आ रहे हैं उसका ये एक मैसेज भी देना चाह रहे होंगे। और जब टीवी डिबेट में कांग्रेस के तर्जुमान नहीं जाएंगे तो जाहिर है कि मैसेज अपने आप पहुंच जाएगा कि वहाँ पे कांग्रेस का कोई नुमाइंदा मौजूद नहीं है। तरह तरह की बातें होंगी, तरह तरह के ख़यालात आएंगे और तरह तरह की चीज़ें मनगढ़ंत तरीके से अब टीवी पे दिखाई जाएंगी। लेकिन सच्चाई ये है कि राहुल गांधी का ये अपने आप में एक बड़ा कदम है। हालांकि आप देख लें कि कांग्रेस में जो लीडर हैं, ऐसा नहीं है कि वो बोलना नहीं जानते, ऐसा नहीं है, लेकिन उनकी बात कौन सुनता है? उनकी बात कोई सुनता ही नहीं है।
और होता यह है कि फिर वो को जब कुछ ऐसी चीज़ें कह देते हैं तो उसको गलत तरीके से पेश किया जाता है। फिर मैं एक चीज़ और बताऊं कि जो टीवी डिबेट है, देखिए जब किसी को बुलाया जाता है टीवी डिबेट में तो गेस्ट कहलाता है, मेहमान कहलाता है वो गेस्ट। लेकिन आजकल ये देखने में आया है कि जो गेस्ट होता है उसको मेज़बान डांटता है, यानी जो एंकर होता है, जो बुलाता है, एंकर की कोई हैसियत नहीं होती है, लेकिन जो एंकर बुलाता है वो अपने मेज़बान को, मेहमान को डांटता है, आप माफ़ी मांगिए, आप चुप रहिए, आप खामोश हो जाइए, आप ऐसा कैसे कह सकते हैं, आ, आपको बोलने की हिम्मत कैसे हुई है, आप यहाँ क्यों चले आए। ये ये एंकर का काम नहीं था, ये एंकर काम नहीं था, लेकिन एंकर डांटता है। एंकर यानी जिसको आप गेस्ट कह रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कांग्रेस नहीं बल्कि सभी को बंद कर देना चाहिए। और अभी इससे पहले samajwadi party ने भी एक्शन लिया है, उसने अपने सभी तर्जुमान को हटा ही दिया, ख़त्म ही कर दिया, पैनल ही ख़त्म कर दिया कि न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, कोई जाएगा ही नहीं। तो जो रवैया चैनल का है उसमें ये फैसला मैं समझता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है और सभी पार्टियों को चाहिए कि वो बाइकाट करें, उनको नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अब वहाँ पे गेस्ट की कोई इज्जत नहीं है। वहाँ गेस्ट को ऐसा लग रहा है कि जैसे ये पार्टी है और वो दुश्मन है, और अपनी टीआरपी बढ़ाते हैं। गेस्ट को बुला करके, उनकी बेइज्जती करके, उनकी तौहीन करके अपनी टीआरपी बढ़ा रहे हैं, अपनी दुकान चला रहे हैं। शर्म आनी चाहिए ऐसे मीडिया वालों को। और राहुल गांधी का कदम मैं समझता हूँ ये बहुत उम्दा है और सारी पार्टियों को चाहिए कि वो टीवी डिबेट का बाइकाट करें, इससे कोई फायदा होने वाला नहीं। जी।
मुमताज़ साहब, एक तरफ हल्फ बर्दारी का तकरीब है, दूसरी तरफ ईवीएम को लेकर प्रोटेस्ट किया जा रहा है, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आज जो प्रोटेस्ट हो रहा है वो दरअसल ये अलामती प्रोटेस्ट है, एहतजाज है, मुजाहरा है। वो यही है कि आप जो है वो बताना चाहती हैं पार्टियां और तंजीमें कि आप जो हलफ बर्दारी तकरीब का जश्न मना रहे हैं, दरअसल आप जो है अपनी मेहनत से, अपनी काविशों से, अपने कारनामों से कामयाब नहीं हुए, बल्कि ईवीएम के ज़रिए आप कामयाब हुए हैं और ईवीएम को हटाया जाए। मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा कदम है और आज जब दूसरी बार मोदी सरकार बनने जा रही है तो ऐसे मौके पर ईवीएम को लेकर के प्रोटेस्ट जो है ये एक बड़ी चीज़ है और मैं समझता हूँ ये प्रोटेस्ट जारी रहना चाहिए। अगर डाउट पैदा हो गया है ईवीएम को लेकर के और ये मुतालबा किया जा रहा है कि बैलेट पेपर से इंतखाबात कराए जाएं, तो मैं समझता हूँ ये एक अच्छा कदम है और कांग्रेस को भी इसमें पहल करना चाहिए। मैं तो हैरत इस बात का हूँ, हैरत मुझे इस बात की है।
कि जब भी ईवीएम की बात आती है तो कांग्रेस चुप्पी साध जाती है। इसकी वजह क्या है मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। क्या इसकी वजह यह है कि ईवीएम को लेकर के कांग्रेस आई थी या कांग्रेस खुद ईवीएम के मामले में कहीं शामिल है? क्या वजह है मैं नहीं जानता। लेकिन जो आवाम है, जो राय दहिंदगान है, जो वोट देते हैं लाइन में लग करके, अगर उनके अंदर डाउट पैदा हुआ हो तो चाहे कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, उसको ये फैसला लेना पड़ेगा कि ईवीएम को ख़त्म करें और वापस बैलेट पेपर से आएँ, क्योंकि दुनिया के तमाम तरक्की याफ्ता जो ममालिक हैं, तरक्की जो कर चुके हैं ममालिक, वहाँ डेवलप्ड कंट्रीज़ जो हैं वो अब ईवीएम से नहीं बल्कि बैलेट पेपर से ही इलेक्शन कराते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान को भी वापस बैलेट पेपर पे आना चाहिए। ठीक है, पाँच छः सात दिन आठ दिन लग जाएंगे वोटों की गिनती में, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मुल्क को पाँच साल अगर बेहतर चलाना है और शक शुबा से ऊपर उठ करके चलाना है तो हमें आठ दस दिन देने में कोई हर्ज नहीं, उसकी हमें तैयारी करनी चाहिए। जी
मुमताज़ साहब, जिस तरह से मुतालबा किया जा रहा है, क्या ये ईवीएम सिस्टम ख़त्म होगा?
देखिए, मुतालबा किया जा रहा है, लेकिन अभी मुतालबात जो हो रहे हैं वो एन जी ओज़ की तरफ से हो रहे हैं, सोशल जो तंजीमें हैं उनकी तरफ से हो रही हैं, पार्टी भी कर रही हैं, ऐसा नहीं है जैसे छोटी छोटी पार्टी हैं, लेकिन जो प्रिंसिपल अपोजिशन पार्टी है, जो कांग्रेस है, जब तक वो सड़कों पर नहीं उतरेगी और इसकी मुखालफत नहीं करेगी, मैं समझता हूँ इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। और कांग्रेस को खुल करके आना चाहिए, कांग्रेस को ये मामला पार्लियामेंट में उठाना चाहिए और पार्लियामेंट में उठाने के साथ साथ सड़क पर आना चाहिए। उनके तमाम कारकुनान को चाहिए कि वो डिमांड करें कि अब जो असेंबली इंतखाबात होंगे उसमें बैलेट पेपर से इलेक्शन कराए जाएं, उसमें ईवीएम को ख़त्म कर दिया जाए। अगर असेंबली इंतखाबात बैलेट पेपर से हो गए तो फिर दो हज़ार चौबीस का जो आम इंतखाबात होगा वो भी फिर ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर से होगा। अभी हरियाणा में इलेक्शन होना है, दिल्ली में इलेक्शन होना है, महाराष्ट्र में इलेक्शन होना है और कई जगहों पर दो हज़ार बीस में बिहार समेत कई जगहों पर इलेक्शन होना है। तो ऐसी सूरत में ये डिमांड मुसलसल करते रहना चाहिए और कांग्रेस को इसमें आगे आना चाहिए, कांग्रेस को लीड लेनी चाहिए। जी
मुमताज़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।
नाज़रीन, आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे डॉक्टर मुमताज़ आलम रिजवी साहब। नाज़रीन, तो फिर हम हाजिर होंगे कुछ बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए MMC NEWS INDIA और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।